महिलाओं व युवतियों के कोई अज्ञात बाल व नाखून काट रहा है। पहले यह अफवाह बीकानेर जिले से सटे गांवों में ही थी, अब धीरे धीरे अन्य इलाकों में भी फैल रही है। पुलिस ने इस पर ध्यान नहीं देने की अपील की है। वहीं चिमाणा गांव में एक किशोरी के बीती रात बाल काटने का मामला सामने आया। खौफ इतना है कि तंत्र मंत्र की शरण में जाने को मजबूर। डैश रविवार को परिजन व ग्रामीण थाने पहुंचे। उन्होंने चाखू थाने में मामला दर्ज करवाया है। ग्रामीणों में इस अफवाह का भय इतना है कि वे तंत्र मंत्र और भोपों की शरण में जाने को मजबूर हो रहे हैं। डैश चिमाणा में जो मामला सामने आया, उसके बाद घर वालों ने एक भोपे को बुलाकर तंत्र मंत्र करवाया। पुलिस ने बताया कि चिमाणा निवासी लक्ष्मण राम जाट ने बेटी अचू के बाल काटने का मुकदमा दर्ज करवाया है। डैश वहीं आओ धर्मादा टांके के पास रहने वाले श्यामलाल जाट ने बताया कि शनिवार रात्रि को किसी जादू टोने वाले ने मेरी बहन के बाल काट लिए। इस घटना के बाद गांव के लोगों में डर का माहौल बन गया। इसका मामला भोजासर थाने में है। अब ग्रामीण पूजा पाठ से साया मिटाने का प्रयास कर रहे। घटना के बाद पल्ली नांग तबन्ना दाम के पुजारी जसवंत सिंह देवरा व सोना राम सेवर व अमराव सिंह देवनों को बुलाया गया। उन्होंने बन्ना व सती भंवर कंवर की जोत कर धागा बांधा। चाखू थाने के मुंशी प्रेम सिंह ने बताया कि अफवाह फैलाने वालों का जल्द ही पर्दाफाश किया जाएगा। जो भी आरोपी होगा उसे गिरफ्तार किया जाएगा। उन्होंने यह भी कहा कि यह अफवाह है, इस पर ज्यादा ध्यान नहीं दें। बाहरी राज्यों के सत्तर से अस्सी लोग घूम रहे। पिछले एक सप्ताह भर से तांत्रिक विद्या व टोने टोटके की अफवाह है। सोशल मीडिया पर दुष्प्रचार किया जा रहा है कि बाहरी राज्यों से करीब सत्तर अस्सी लोग आए हुए हैं। दिन में भेड़ बकरी व प्लास्टिक एवं लोहे के आइटम बेचने के बहाने गांवों के घरों में पता लगाते हैं कि किस घर में कितने लोग हैं। इसके बाद रात को वहां पहुंचकर सो रहे लोगों व बाड़े में बंधे मवेशियों के बाल काटकर तंत्र मंत्र से उन्हें वश में करने का प्रयास कर रहे हैं। ऐसी घटनाएं बीकानेर के नोखा, बीट नोक, रायसर, नापासर, गिगाला आदि गांवों में घटित होने का दावा कर रहे हैं। वीडियो वायरल, महिलाएं रात में लाठी लेकर सोने को मजबूर। ग्रामीण शांति देवी व मीरा देवी ने बताया कि इस तरह की घटनाओं को सुनने के बाद रात में डर लगने लगा है। अब सोते वक्त लाठियां लेकर सो रहे हैं। पेट पर बनाया त्रिशूल का निशान। चिमाणा में शनिवार को लक्ष्मण राम जाट की पुत्री के भी बाल काट दिए गए। उसके पेट पर त्रिशूल का निशान भी बना हुआ है।